हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दिए बेल आइकन को भी दबाएँ, जिससे आपको हमारे सारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं Amritsari stuffed kulcha. ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और अगर आप इसे एक बार बना लेंगे तो हमेशा बनाएंगे, ये इतना टेस्टी होता है। और हम आपको इस video में इसे बनाने के सारे टिप्स और ट्रिक्स बताएंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम मैदा का डो बना लेंगे। तो हम ये 400 ग्राम मैदा लिए हैं और इसमें हम एक चम्मच चीनी डालेंगे और एक चम्मच नमक डालेंगे और one by four teaspoon baking soda डालेंगे और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं और अब हम इसमें एक कटोरी दही डालेंगे। तो देखिए हम ये एक कटोरी दही डाल रहे हैं और हम इसमें दो चम्मच ऑयल डालेंगे और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छी तरह से मिलाते हुए हम इसका एक सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए हम इसे अच्छी तरह से गूँथ ले रहे हैं। ये दही से भी अच्छी तरह से डो बन जाएगा, लेकिन ज़रूरत के हिसाब से आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल ले रहे हैं जिससे बिल्कुल परफेक्ट सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो। तो देखिए हम अच्छी तरह से मैदा को गूँथ लिए हैं और अब हम इसे मिलाते हुए इस तरह से सॉफ्ट करेंगे, इसे मसलेंगे। तो देखिए इस तरह से ये हम कर रहे हैं जिससे ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होगा। तो हम इसे लगभग 10 मिनट तक इसे इस तरह से ही मसलते रहेंगे। ये इसे बनाने का बिल्कुल परफेक्ट ट्रिक है। अगर आप इस तरह से मैदा लगाएंगे तो आपका बहुत ही परफेक्ट Kulcha बनकर तैयार होगा। तो देखिए हम इसे किस तरह से मसल रहे हैं। इसे हमें लगभग 10 मिनट तक ऐसे ही मसलना है।
आप देख सकते हैं इसमें ये जो जाली है।
ये इसका बिल्कुल परफेक्ट है। इस तरह से अगर आपका मैदा बनकर तैयार होगा तो आपके Veg stuffed kulcha बहुत ही अच्छा बनेगा। आप मैदा का ये डो अभी ही चेक कर सकते हैं, ये इस तरह से अगर हो जाएगा तो बिल्कुल परफेक्ट आपका मैदा तैयार हुआ है। तो देखिए हम इसे इस तरह से तैयार कर ले रहे हैं और अब ये मैदा तैयार है। तो अब हम इसे ढककर लगभग सात से आठ घंटे के लिए रख देंगे। हमें मैदा का डो पहले ही बनाना होता है, लगभग सात से आठ घंटा पहले डो लगा के रख लेना होता है, जिससे मैदा का डो अच्छी तरह से फूल जाए और फर्मेंट हो जाए। तो अब हम इसे रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तो लगभग सात से आठ घंटे हो गए हैं। तो अब हम वेजिटेबल्स की तैयारी करते हैं। हम लिए हैं थोड़ी सी बारीक कटी हुई फूल गोभी, दो पीस मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज, दो पीस बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ बीन्स, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ गाजर और दो चम्मच अदरक, लहसुन और मिर्च को क्रश किया हुआ। मसाले में हम लिए हैं काला नमक आधा चम्मच, काली मिर्च पाउडर आधा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, किचन किंग मसाला एक चम्मच, चाट मसाला आधा चम्मच और काश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच। और हम ये थोड़ा सा पनीर लिए हैं जिसे हम मैश कर लिए हैं। तो अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो हम एक कढ़ाई में चार चम्मच ऑयल डालेंगे और ऑयल को गर्म होने देंगे। तो देखिए ऑयल गर्म हो गया। तो अब हम इसमें फूल गोभी को डालेंगे जो हम कट करके रखे थे।
तो देखिए हम सारे फूल गोभी को इसमें डाल दिए हैं और इसे चलाते हुए लगभग तीन से चार मिनट तक फ्राई करेंगे। तो लगभग चार मिनट हो गए हैं तो अब हम इसमें सारे बारीक कटे हुए गाजर को डाल देंगे और सारे बारीक कटे हुए बीन्स को भी डाल देंगे। और अब इन सबको अच्छी तरह से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और लगभग चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरह से पका लेंगे। आप इसे जल्दी बनाने के लिए ढक कर भी पका सकते हैं, जिससे जल्दी से सीज जाएगा। तो हम इसे बीच बीच में एक दो बार चला ले रहे हैं और इसे फ्राई कर लेंगे। तो अब हम इसमें सारे बारीक कटे हुए शिमला मिर्च को डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। तो हम इसे भी लगभग दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। इसे बीच बीच में चलाते रहें। तो अब हम इसमें सारे बारीक कटे हुए प्याज को डालेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हम प्याज डालकर भी इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं और लगभग इसे दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। और लास्ट में अब हम इसमें अदरक, लहसुन और मिर्च को क्रश करके जो रखे थे हम उसे इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। लास्ट में अदरक, लहसुन और मिर्च डाले हैं जिससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा सारे वेजिटेबल्स में। तो देखिए हम सारे वेजिटेबल्स को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं और अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे और अब इन दोनों को डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और कुछ मिनट पका लेते हैं। तो देखिए हम इसे मिक्स कर ले रहे हैं और चलाते हुए लगभग दो तीन मिनट तक पका लेंगे। तो देखिए सब्ज़ी हमारा पूरा अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है और कम हो गया है। तो अब हम इसमें बाकी के मसाले डालेंगे। तो हम इसमें किचन किंग मसाला, चाट मसाला, काश्मीरी लाल मिर्च, काला नमक और काली मिर्च पाउडर डाल दिए हैं। जो हम सारे मसाले लिए थे हम सारे मसाले इसमें डाल दिए हैं और अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। तो देखिए हम आपको वेजिटेबल्स को चेक करके दिखाते हैं। तो देखिए सारी सब्ज़ियाँ अच्छी तरह से सीज चुकी है। तो अब ये तैयार है। तो अब लास्ट में हम इसमें पनीर डालेंगे जो कि हम मैश करके रखे थे। तो देखिए हम सारे पनीर को इसमें डाल दे रहे हैं। पनीर हम लास्ट में इसमें डाले हैं क्योंकि इससे अच्छा फ्लेवर आएगा और पनीर को हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं होता है। तो देखिए पनीर डालकर भी हम इसे मिक्स कर ले रहे हैं। पनीर हम मैश करके इसलिए डाले हैं जिससे ये पूरे वेजिटेबल्स में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। पीस में कटा हुआ पनीर अच्छी तरह से मिक्स नहीं होता है। तो अब ये तैयार है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं तो अब ये तैयार है। तो अब हम लास्ट में इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ता डालेंगे मिक्स कर लेंगे।
और इसे डालकर भी
तो देखिए हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं। तो हमारा फीलिंग के लिए वेजिटेबल तैयार है। और अब हम अपने मैदे की तरफ चलते हैं जो हम 10 घंटे पहले ही गूँथ कर तैयार किए थे। तो देखिए कितना अच्छा फूल कर फर्मेंट हो गया है, कितना ज़्यादा क्वांटिटी में बढ़ गया, डबल साइज में हो गया है। तो हम इसे एक बार इस तरह से मिला ले रहे हैं जिससे ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। तो हम इससे स्लैब पर ही अच्छी तरह से मसल ले रहे हैं। अगर इस तरह से आप स्टफ्ड Kulcha बनाएंगे तो कभी भी आपका Kulcha ख़राब नहीं होगा, बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो देखिए अब हमारा मैदा का डो तैयार है। तो अब हम एक बाउल लिए हैं और इसमें हम सॉस का मिक्सचर तैयार करेंगे। तो हम लगभग दो चम्मच टोमेटो केचप लिए हैं और इसमें हम दो चम्मच पिज़्ज़ा टॉपिंग्स डालेंगे और इसमें हम एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस डालेंगे। तो देखिए हम ये तीन तरह के सॉसेस डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। हम इसमें थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर भी डाल दे रहे हैं और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं और थोड़ा सा इसमें हम ऑरिगेनो डालेंगे। तो देखिए हम इसमें मसाले भी डाल दिए हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। तो हमारा Kulcha में अप्लाई करने के लिए सॉस तैयार है। तो हम मैदे के डो में से थोड़ा सा लोई लिए हैं और उसमें हम सूखा हुआ थोड़ा सा मैदा लगा लिए हैं और इसे हम बेल लेंगे। तो देखिए हम इसे अच्छी तरह से बेल ले रहे हैं। मैदा का डो बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है, इसलिए देखिए मैदा हमारा कितना लचीला बना है और बहुत ही अच्छी तरह से फैल रहा है। तो देखिए इसी तरह से हम दो पीस मैदा की रोटी बेल कर तैयार कर लिए हैं और अब हम इसमें एक लेयर में तैयार किए हुए सॉस को अप्लाई करेंगे और अब हम इसमें तैयार किए हुए वेजिटेबल्स को डालेंगे। तो देखिए हम सारे वेजिटेबल्स को इसके ऊपर फैला लिए हैं और अब हम दूसरे मैदा के रोटी से इसे कवर कर देंगे और इस तरह से एक फोर्क के हेल्प से इसके कॉर्नर को दबाते हुए इसे पैक कर देंगे। तो हम Kulcha को स्टफ्ड करके तैयार कर लिए हैं। तो अब हम इसे सेकेंगे। तो हम Kulcha को तवे पर डाल दिए हैं और इसे लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह सेकेंगे। तो हम इसे एक साइड पहले अच्छी तरह से सेक लेंगे। आप चाहे तो इसे चेक भी कर सकते हैं। तो देखिए ये एक साइड से अच्छी तरह से सिक चुका है। तो हम इसे पलट लेते हैं और पलट कर दूसरे साइड भी हम इसे लगभग तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से सेक लेंगे। इसे सेकने में लगभग पाँच से छः मिनट लग जाते हैं। इस तरह से आप इसे प्रेस भी कर सकते हैं जिससे अच्छी तरह से सिक जाए और इसे प्रेस करने से Kulcha हमारा फूलेगा भी। तो देखिए इसे प्रेस करके पका रहे हैं तो ये थोड़ा-थोड़ा फूल रहा है। तो देखिए अब हम इसमें थोड़ा सा घी अप्लाई कर रहे हैं। आप इसमें बटर या घी कुछ भी अप्लाई कर सकते हैं। और अब हम इसे पलट लेंगे। तो देखिए दूसरे साइड भी Kulcha अच्छी तरह से सिक चुका है। तो दूसरे साइड भी हम थोड़ा सा घी लगा ले रहे हैं।
तो देखिए हमारा Kulcha सिक चुका है। तो अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी Amritsari stuffed kulcha तैयार है। आप इससे टमाटो केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और इसे बनाना बहुत आसान है। ये इतना ज़्यादा टेस्टी होता है कि अगर आप इसे एक बार बना लेंगे तो बार बार बनाएंगे, हमेशा बनाएंगे। और ठंड के दिनों में आपको इसके फीलिंग के लिए बहुत सारी वेजिटेबल्स भी मिल जाते हैं, तो आप इससे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दिए बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे आपको हमारे सारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। Thanks for watching. Please try this recipe.